तो दोस्तों हम पहुंचे हुए सोनपूर मेला जो एसिया का सबसे बड़ा मेला है कैसे हो आप लोग तो हमारे साथ है कुछ फ्रेंड्स लोग तो चली देखते हैं कैसा है यहां की मेला बजार मंदीर और कपड़े का मार्केट जो भी लगती है यहां पर जो आप यह बड़ा सा ग्राउंड देख पा रहें यह अंदर वाला तो इसमें बहुत से गायकार लोग संगितार सिंगर सोनु निगाम ऐसा अलकायागनिक लोग आ यह पीछे साइड में देखते हैं पूरी खच खच मंडी थी मैं रात को यहां पर आ गया था मेले के अंदर बहुत कल तो नहान था शायद नहाने का दिन था ऐसा कुछ बोलते हैं तो उसके वाइसा बहुत सारा भीड़ था यहां पर पब्लिक चलने लाइक नी था तो मैं तो मैं कल का रात को हुआ थी वीडियो बनानी पाया तो आज देखते हैं मैं दिखाता हूं यहां पर क्या क्या है आफर में आपके लिए खास गड़ी सरफ आफर में पहले इस्तिमाल करें फिर बिश्वास करें आपने टीवी में इसका परचार देखा होगा घड़ी डिटर्चन कितने दिन से आयो मेले में कल्द बिका कितने का यह दस का यह अगर आप पर्चेस करना चाहिए तो खरिशकते हो जो खूबसूरती के ल आप देपा रहे हैं महोट का फूआं और सामने सबसे बड़ा जूला आसमानी जूला के नाम से जाना जाता है लिए हम गंगे तेल दोस्तों अगर मेला में घुंते-घुंते सरदरद करने लग जाए तो यहां पर फिरी में हीम गंगे का तेल दिया जा रहा है अगर कोई ल भगवना यह देख सकते हैं जिसमें आठा गुन्ने के लिए काम आ सकता है कुछ भी आप घर में यूज के लिए जैसे यह चोटा पैक लेते हैं तो एक प्लेट मिलता है सर दूख रहा है तो यह तेल लगा लें और अगर आप हिम गंगे फ्रस का पोकोनेट लेते हैं तो य अगर आपको ज्यादा ठंड लग रही है तो आप मोजा भी खरीच सकते हैं जो बहुत ज्यादा हो लंबा आप देख पा रहे होंगे तो और इस तरफ है नौरतन अमिताप बच्चा ना इसका अमबेश्टर यहां पे भी अगर आप कुछ नौरतन तेल लेना चाहते हो यहा आप करीच सकते हैं क्या नाम में इसका जेवर जेवर यह ऐसे करके बढ़ाते हो बड़ा करते हैं इस तरह से बन जाएगा कितने का देते हैं आप 50 पाव केजी है एक पाव में कितना आएगा एक पीस एक पाव केजी का है तो दोस्के देख सकते हैं कितना टाइम लग रहा है इसको बनाने में थोड़ा थोड़ा करके वो फैलता चला जाएगा तेल के अंदर और उसके बाद मिठा रस में डालकर पचास रुपे केजी तो टेस्ट कर लिया जाए यहां पर है कंबल मार्किट 320 रुपे केजी कंब अगर मंडी सोरी मेला में घुमने के बाद ठक गए हैं और रात को सुने का व्यवस्ता अगर नहीं मजा आ रहा है और इंज्वाय करना चाहते हैं तो चले जाए यह सोभा स्मार्ट हेटर के अंदर यहां पर कुछ लड़की आपको डैंस करकर दिखाएंगी और आप रात का इंज्वाय कर सकते हैं चार्ज महात्र एक से क्यावन रुपए से लेके अड़ाइसो तिन रुपया तक यह क्रिसी विभाग यानि किसानों का पूरा विभाग है इसमें आप किसान भाई आकर हर चीज का हाईब्रीड का यहां पर बीज खरीच सकते हैं या फिर आप कह सकते हैं कि किसान का हर एक चीज इस मार्केट के अंदर मिलने वाला है तो सबसे पहले आप सुरुवात कर सकते हैं इधर से अगर कोई पवधा लगाना चाहते हैं तो यहां पर इस खेती में बताया गया है गन्ना प्लस आलू गन्ना और साथ में आलू का खेती कैसे करें गन्ना खेता है तो यहां पर आप यह अप हाइब्ड का नीम ऑगर खरीते हैं तो यह इतना नरम होता है कि आपको बहुत मजाएगा च्छोने में इतने चोटे से उमर में यह बन गई यानि इसके उन्दर से बीज निकल गया है नीम तैयार निकल रहा है और यहां पर बहुत सारे सबुदाने का पेड़ा लोग शायद कम देखें कि शाबुदाना दिल सूरुपे का यह पूरा पेड मिलेगा आपको पेड लेके जाएए चाहिए जितना उप जाइए यह पपीता का बीज 10 उरुपया धनिया बीज 10 उरुपया गाजर वी 10 उरुप में नहीं लगाया जाता है मार्च घर्मियों के मौसम में जैसे मार्च अप्रिल माई जुन जुलाइब यह है क्रिसी भीभाग का जैसा आप देख रहे हैं बहुत ही बढ़िया है आप यहां पर आगर आते हैं कुछ भी खरीदना चाहते हैं तो खरीद सकते हैं जो कि किसान भ आप देख पा रहे हैं और यह स्टार्ट हो जाएगी आज राच से यानि के चौविस तारीक है चौविस एक ज्यारा दो आजारा को स्टार्ट है अगर इंज्वाय करना चाहते हैं तो गुलाब ठेटर में भी अच्छी अच्छी प्सूरत प्सूरत लड़कियां हैं डैंस खरीज सकते हैं 20 परसंट चूट और फिक्स प्राइज के साथ दोस्तों अगर आप ओरीजिनल जैकेट खरीदना चाहते हैं कस्मीर का आप कस्मीर से हैं तीन महिना एक महिना हो आप तीन महिना थोड़ी लगता है यह मिला एक महिना का है जी आप तीस दिन का हम उसके बाद यहीं पे रहेंगे गगा तक इदर ही अच्छा पुरे थंड तक रहीएगा आप पुरे ठंड तक रहीएगा आप जो अगर आपको तीन महिन में कोई कोई बोलेगा कि लगतर नी है हम आपस त दिने आपको बिल दे जागए लिएजिए यह क्या प्राइज है इसका प्र था तो यहां पर अपने माप का शूटर बनवाना चाहते हैं तो बनवा सकते हैं सोनपूर मंडी में साहर साइज का बन जाएगा जितना बड़ा साइज साइज सेट यहां से किया जाता है उससे ज्यादा बढ़े रही नहीं आगे जैसा कलर बूरियों वेसा क्या एक शोटर का प्राइज कितना आएगा मेरे साइज का फूल कि थाड़े पान समय बन जाएगा तो चलिए देखते हैं हमारे देशी कह सकते हैं देशी चीज यह है जो बहुत बढ़ियां मशीन के द्वारा बनाया जा रहा है अगर को बनवा पर खरीबना चाहता है तो आप पर्चस कर सकते हैं यह मशीन और यह बन बना हुए शोटर यह देख सकते हैं यहीं का बना हुआ है क्या रेंज का होगा यह प्राइच शे सौ रुपे का गर्मी करेगा फूल गर्णी का फूल गरंटी अ हाफ लेना चाहें साड़े 400 मौफलर खरिदना चाहें जो केजरिवाल जी पहनते हैं कि देर सो रूपे का तो लोस्तों हम अपने धीरे-धीरे कदमों से मंदीर के तरफ पहुंचने वाले हैं जो ये बहुती नामी गरामी मंदिर हरिहर नाथ जी से नाम से जाना जाता है तो चलि मैं आप लोगों को मंदिर के अंदर भी घुमाता हूं इस तरफ है मीना बजार 40 रुपय का कोई भी समान लीजिए कि इधर साल है 1500 रुपय का शाल कोई खरीदना चाहता है पहनने के लिए सौल 1500 रुपया अच्छा है तो देखे यह हैं होल्सेल 15 रुपया अर्मान जी का फोटो लिजिएगा 15 रुपया इस बितान का कोई भी प्रोडक्त आप खरीदा चाहता है 4-5 रुपया um सब करती है लाय कर दो कर दो है सब कर दो जो है कि लाय लाय कर दो भडार मके कि लाय कर दो दो कैंब याय कर दो बखिए माउन माम梵 कोई और अड्स याय के अ ओप अज हो युम तो दोस्तों हम आगए उस गली में जिस गली में मंदिर है तो यह मंदिर का सुन्दिरता आप कह सकते हैं मैं अंदर सहीन करता हूं इस तरफ से स्टेट बैंक एटियम के जश्ट बगल में तो दोस्तों हमारे फ्रेंड मंदिर के अंदर गए वह अपना पूजा करकर आएंगे तो यह देख सकते हैं यह मंदिर आप भी अगर दर्शन करने चाते तो कर सकते हैं यह पुरा मंदिर यह बहुत बड़ा एरिया है तिक पा रहे गया है मांग ले हम रूला और जश्ट पगल में मैरेज हो ले आप जो बिल्डिंग सामने देख पा रहे हैं मैरेज हो ले जो बन रहा है विद्ध भी बट उसमें भी कुछ अब्टक के रेडियो हो चुका है तो लगभग मैंने पूरे सोनपूर का जो मेला है और मंदिर व लोगों को उमीद है आपको वीडियो पसंद आए होगी तो लाइक और शायर करना ना भूलें थैंक्स पर वाचिंग